अगर आप यह वीडियो देख रहे हैं और आप छट मईया को मीज़ कर रहे हैं तो कर दोस्तों यह आज के दुनिया में बहुत कल्चर है क्योंकि हम हर साल अपने गाउं में हर जगर यह चट मेरिया का पूजा करते थे और हम लोगों चीज करवाते थे अगर हमें यह चाहिए यह चीज है कि आज हमारा उससे बहुत बढ़िया संबंद हो गया है कि हमें एक दिवाली और चाहिए उसके बाद तो हमें और जिन्दी भर खटा दो कि मेरे को पूर उस्तक्लित नहीं है अगर हमें यह चीज हमारे दोस्तों अगर हम च्टमेख रहे हैं इतना वीच कर रहे हैं कि नहीं अकभी कही नहीं जा पाएंगे तो हम यह सोचते हैं हम यह सोचते हैं कि नहीं क्यों न चाहे हमारे अभी घर से भी पोर आया था कि आप बहुत तक्रीफ नहीं हम इस साल नहीं आ पाएंगे क्योंकि हमारे जो काम पर जो हमें हम जिए नोगरी कर रहे हैं वहां से छुप्ती नहीं मिल रहा है तो बहुत तक्रीफ में चल रहे हैं वकर का करें आप बहुत ज्यादा बढ़ गया है इसके लिए हम नहीं आ पार रहे हैं तो घरवाले मन उदास हो गया कि नहीं आप आ जाएगे और हमारे जो दोज भी थे वह भी परसां कर देगे नहीं आप आईए और छट मैया का असिरवाद लिए अगर यह हमारे आईशा है कि आसिरवाद लेना बहुत जरूरी होता है अगर आप भी जा सकते हो तो चले जाओ छट मैया का असिरवाद लेलो कि हम ऐसे हमारा एक छट पूजा है जो एक सांग में एक बार आता है और इनको हम बहुत दिल से मानते हैं और इनके मिना हमारी पूरी जिंदगी ही एक दोस्त लोग हमारे जो है इनसे मिलने नहीं जाब आ रहे हो तो कि मिस कर सकते हैं आज हम सोच रहे हैं कि हम यहां से अगर छट पूजाक में खलाइट बगड़ी काउ जाना रहे हम चले जाएगी खावी हमको काम से चुटी मिल जाएगी